Hello everyone, welcome back my channel education point Adda. आज क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए इंग्लिश के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं इस video में कवर करूंगा और आपको बताऊंगा कि किस तरह से बोर्ड का पेपर आता है और कितने प्रश्न पूछे जाते हैं और सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है जो आप मैं आपको बताऊंगा जो आपके इंग्लिश पेपर में पूछा जाएगा। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है प्लीज़ हमारे चैनल को जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि हंड्रेड में हंड्रेड मार्क्स आपके बिल्कुल पक्के हो जाएंगे इस video को देखने के बाद इंग्लिश में। तो देखिए एटीन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस बार, यानी पूरी किताब के बस यही याद करना है, रट डालो, फिर ना कहना कि मैंने बताया नहीं, कि मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरह से पेपर आता है इंग्लिश का और कितने टॉपिक होंगे। तो देखिए मैं आपको दो हज़ार तेईस का पेपर दिखा रहा हूँ, इसी तरह से बिल्कुल प्रारूप बनेगा जो आपके पेपर में आएगा। सबसे पहले देखिए रोल नंबर लिखा रहता है, फिर नाम लिखा रहता है कैंडिडेट का, ठीक, और ये पेपर कोड होता है। ये देखिए दो हज़ार तेईस अंग्रेजी का पेपर है, तीन घंटा पंद्रह मिनट मिलता है और पूर्णांक है आपका सौ। अब देखिए आपको जो मैं टॉपिक बताऊंगा, पहले मैं आपको पेपर बता रहा हूँ किस तरह से आता है, फिर मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बताऊंगा और video को अंत तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपके हंड्रेड में हंड्रेड मार्क्स बिल्कुल पक्के हो जाएंगे। देखिए साठ सत्तर की मैं गारंटी नहीं दे रहा हूँ, मैं गारंटी दे रहा हूँ हंड्रेड में हंड्रेड नंबर मैं इस video में कंप्लीट करा दूंगा। बस आपको क्या करना है, इन क्वेश्चन को तैयार करना है जो मैं आपको बताते चल रहा हूँ। तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए सबसे पहला मैं आपको कुछ इंट्रोडक्शन बताता हूँ। देखिए this question is divided four section A B C D, तो ये आपके चार सेक्शन में डिवाइड होता है। All question for the section are the compulsory, marks indicate against each question, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन के जो मार्क्स होंगे वो इंडिकेट होंगे आपके क्वेश्चन पेपर में। देखिए सेक्शन ए, तो सेक्शन ए के किस तरह से क्वेश्चन आते हैं। देखिए सबसे पहला आता है क्वेश्चन आपका, मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरा। Section A question, read the following passage carefully and answer the question that's following. एक पैसेज दिया जाएगा, उसके कुछ क्वेश्चन आंसर होते हैं, आप उसको तैयार करना है। तो ठीक, मैं अभी आपको बताऊंगा कौन सा पेपर में आएगा, वो मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो बने रहिए हमारे video पर। तो देखिए टर्न ओवर लिखा है, मैं आपको टर्न करके दिखाता हूँ। मैं आपको पहले पेपर बता दे रहा हूँ कौन कौन से क्वेश्चन किस तरह आते हैं। तो देखिए ये पैसेज दिया है, उसके क्वेश्चन आंसर आपके नीचे दिए होते हैं, ठीक। तो ये देखिए क्वेश्चन आंसर, हर क्वेश्चन के मार्क्स के आंसर लिखे हुए हैं। थ्री थ्री थ्री, कितने क्वेश्चन आए, वन टू थ्री फोर, डी इसमें ई क्वेश्चन आए हुए हैं, यानी कि प्रत्येक जो क्वेश्चन है वो तीन तीन मार्क्स का है। ये देखिए ठीक, अब देखिए सेक्शन बी राइटिंग। अब क्या करना है, आर्टिकल, ये देखिए write any article any of the one topic about hundred to one hundred fifty question में। तो इस तरह से ये आर्टिकल पूछे जाते हैं जो आपके बोर्ड पेपर में आते हैं। जो पिछली बार मैंने आपको बताया था वही आए थे, ये आप फिर से देख लीजिए। मैं इस बार की गारंटी दे रहा हूँ कि मैं जो इस बार भी आर्टिकल बताऊँगा उसी आपको तैयार करना होगा। फिर आता है देखिए थर्ड नंबर पर letter. Write a letter measure of the city expenses for the concern over the hike in house and water tax. इस तरह से, और लास्ट में आपका और करके आया write a principal of the your college requesting to make proper arrangement of refreshment during the race. तो इस तरह से ये आपके लेटर पूछे जाते हैं। फिर देखिए मैं पूरे से पूरा आपको बता दूंगा जिस तरह से आता है। देखिए सेक्शन सी, सेक्शन सी क्या होता है, ग्रामर। तो ग्रामर में आपको पढ़ना पड़ेगा, तो मैं जो आपको बता रहा हूँ वही आप तैयार करेंगे। अभी देखिए मैं पूरा इस video में आपको बताऊंगा कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, किस तरह आएंगे, वो मैं आपको पूरी इस video में बताने वाला हूँ। Government of the rich is called, तो देखिए इस तरह से आपका क्वेश्चन बनता है। The phrase point of the meaning, synonyms, फिर आपका एरर आया, इसमें एरर है, फिर एंटोनिम्स। तो इस तरह से ये ग्रामर सेक्शन का फोर नंबर कंप्लीट होता है। फिर देखिए ग्रामर सेक्शन में क्या आया, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, यानी कि चेंज एनी वन, यानी दोनों में से एक को आपको चेंज करना होगा इनडायरेक्ट स्पीच में। फिर combination, combine any one of the direct speech into the simple sentence into the compound sentence, तो आपको इसमें दोनों में से एक करना है। फिर देखिए सी में one of the following the direct, he is beaten severely in his mother by to mother, active voice और सुपरलेटिव डिग्री में चेंज करना है। फिर डी सेक्शन देखिए सी का, correct of the meaning of the following sentence, इसमें दोनों से में से एक करना है आपको। फिर ई में मैं आपको पूरा पेपर बता रहा हूँ। अभी देखिए मैं आपको इस video में पूरा एक एक टॉपिक बता दूंगा, क्या क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, ठीक, कितने मार्क्स से आते हैं सब देखिए दो दो मार्क्स के हैं। Use the any one of the following the pair of the your sentence make the difference in the meaning of clear, birth, birth और डोज और डोज। तो इस तरह से ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब देखिए मैं पेज टर्न कर रहा हूँ।
फिर देखिए, फिर आपके यहाँ आया ट्रांसलेशन, यानी कि ट्रांसलेशन पाँच आठ नंबर का आता है, तो इसको भी आप ज़रूर तैयार करेंगे। यानी टेंस को आपको अच्छे से तैयार होना चाहिए। अब डी सेक्शन देखिए लिटरेचर का, लिटरेचर में आपके क्वेश्चन बनते हैं दो, यानी कि चार चार नंबर के, यानी कि आपको आठ नंबर मिलेंगे। किस चैप्टर तैयार करना मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। ये देखिए लिटरेचर में दो क्वेश्चन आए, फिर आए लिटरेचर के दो क्वेश्चन, तो इस तरह से आपको दो में से एक करना होता है, दो में से एक करना होता है। फिर आया एनी वन, यानी कि short question descriptive the develop the path of the bungalow marking, यानी कि इस तरह से आपके क्वेश्चन आते हैं, इसमें से भी आपको एक करना है। अब देखिए आपका पोट्री सेक्शन, पोट्री सेक्शन का पैसेज आया, उसको आपको सॉल्व करना होगा, यानी कि उसके क्वेश्चन आंसर आपको सॉल्व करने होते हैं। Read the following excerpt carefully of the question that the following, ये देखिए पोट्री का एक लाइन दी गई, उसके क्वेश्चन आंसर दिए गए, तो आपको ये तैयार करना होगा। ये आपका छः नंबर का आता है। अब देखिए दस टेन नंबर पर सेंट्रल आइडिया, जो सेंट्रल आइडिया है वो आपको तैयार करना होगा, वो मैं आपको बता रहा हूँ, जो जो मैं आपको बताऊँगा वही आपको तैयार करना होगा। ये तीनों ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है पहली बात तो, ठीक। आप इनको ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, मैं अभी आपको बताने वाला हूँ वीडियो के अंत में जो भी बताऊँगा पूरा पेपर मैं आपकी सॉल्व करके दिखाऊँगा किस तरह से सॉल्व करना है आपको, कौन कौन सा क्वेश्चन पूछेगा। फिर आया सप्लीमेंट्री टाइगर, इसमें भी आपके क्वेश्चन आंसर है, दो में से एक करना है, दो में से एक करना है, ठीक। आपका ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है, देखिए any of the warning speech of the, यानी कि ये लॉन्ग क्वेश्चन है, आपको सात नंबर का है, दोनों में से एक करना है आपको। इस तरह से ट्वेल्व टॉपिक होंगे जो आपको तैयार करना है। अब देखिए मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कौन कौन से हैं जो मैं आपको अब बताने वाला हूँ। तो इस तरह से पेपर बनता है। ये 2023 का पेपर था, मैं आपको एक मॉडल के रूप में दिखा रहा हूँ। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि ये क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर आएंगे। देखिए सेक्शन ए, अब देखिए सेक्शन ए में आपको क्या करना है, लॉन्ग वन लॉन्ग पैसेज आता है फिफ्टीन मार्क्स का। तो देखिए सबसे पहले आपके फोर क्वेश्चन बनेंगे और वोकेबुलरी, इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं। ये किस चैप्टर से करना है वो मैं अभी आपको इस वीडियो में बताऊंगा। फिर देखिए आर्टिकल, आर्टिकल में आपको कौन कौन से तैयार करने हैं, वो डिस्क्रिप्टिव, आयोबायोग्राफी और स्टेट ऑफ द एजुकेशन, इस तरह से ये आपको आर्टिकल तैयार करने हैं। कौन कौन से हैं वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। फिर देखिए लेटर, लेटर आया दस मार्क्स का। देखिए सबसे पहले आपको हम बताने जा रहे हैं कौन कौन से आपको तैयार करने हैं। सबसे पहले देखिए जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ लेटर के बारे में।
देखिए लेटर में आपके ये लेटर तैयार कर लो, दस मार्क्स बिल्कुल पक्के हो जाएंगे जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये बस पाँच मैंने आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बताएं, बस इनको तैयार करते चलिए। Write a letter of the editor of the newspaper about the frequency breakdown the water supply on your locality. तो इस तरह से वाटर सप्लाई की जो लोकेलिटी है तो ब्रेकडाउन हो चुकी है, उसके बारे में पूछेगा। फिर सेकंड क्वेश्चन है इसी का second letter, write a letter of the superintendent of police your city regarding the, the improvement the law of order situation in our local area. ठीक, आपको ये तैयार करना है। फिर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को एक लेटर लिखना है, किसकी वजह से, loud speaker at late night, यानी कि ये भी बहुत ज़्यादा ही पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर आपका फोर्थ नंबर पे letter of the editor of the English daily newspaper applying to the help of the victim of the flood, यानी कि जो बाढ़ की समस्या होती है उसके बारे में आपको बताना है। Write a letter of the SP of your district apprising him the movement of the criminal element of your area, यानी कि ये आपके जो पांच मैंने बताए हैं इसको ज़रूर से ज़रूर तैयार कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसको ज़रूर तैयार कर लीजिए। फिर देखिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए सेंट्रल आइडिया आपको किसका तैयार करना है। टॉप थ्री मैंने सेंट्रल आइडिया लिखे हैं जो दो मार्च को आएंगे। देखिए my mother at sixty six, keeping quiet और थिंक ऑफ ब्यूटी, आप तीन के ही तैयार करके जाइए, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ यही आएंगे आपके आर्टिकल। अब देखिए ग्रामर सेक्शन थ्री सेक्शन में आपको तैयार करना है। आप स्क्रीनशॉट लेते चलिए, मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, मैं पूरा पेपर आपको डिस्क्राइब कर रहा हूँ, तो जिससे कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में काफ़ी अच्छे मार्क्स आएंगे। तो देखिए डायरेक्ट इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट आपको तैयार करना है, सिंथेटिक तैयार करना है, ट्रांसफॉर्मेशन तैयार करना है, फिर idiom phrase, synonyms, antonyms, one word substitution और होमोफोन्स, ये आपके ग्रामर सेक्शन के इतने टॉपिक हैं, आप इसको जरूर से जरूर तैयार कर लीजिए। क्वेश्चन बैंक में दिए हुए हैं, आप इसको लगा लीजिए, जो पेपर में आए हुए हैं प्रीवियस ईयर तो उनको ज़रूर से ज़रूर लगाना है। फिर आपको हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन आपको तैयार करना है। अब देखिए लिटरेचर का पोर्शन, जो लिटरेचर है आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो आपको कौन-कौन सा तैयार करना है। देखिए D section two short story के क्वेश्चन आएंगे एट मार्क्स के। तो सबसे पहले आप किस चैप्टर का तैयार करेंगे, the last lesson, lost spring और डीप वाटर। ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन इन तीन चैप्टर से आने वाले हैं, तो आप इन तीन चैप्टर को जरूर से जरूर तैयार कर लीजिए। और लॉन्ग क्वेश्चन भी आपको इसी चैप्टर से तैयार करना है। देखिए वन लॉन्ग क्वेश्चन टाइप सात मार्क्स का, तो ये आपके सात और आठ यानी कि पंद्रह नंबर इन तीन चैप्टर से आपको तैयार हो जाएंगे। तो आप इसको जरूर से देखिए लॉन्ग क्वेश्चन भी लास्ट लेसन से याद करना है, लॉस्ट स्प्रिंग और डीप वाटर, तो आपको जरूर से जरूर तैयार करना है। फिर पोएट्री में टेन मार्क्स का आएगा क्वेश्चन, तो यानी पोएट्री एक्स्ट्रा एक्सटेंजा आएगा, आपको जो पैसा दिया जाता है उसके आपके थ्री वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे जो सिक्स मार्क्स के होते हैं, आप इसको ज़रूर ज़रूर तैयार कर लीजिए। पोट्री में तीन जो क्वेश्चन बनेंगे वो स्टेंजा से बनते हैं जो छः मार्क्स के हैं, आपके बिल्कुल छः मार्क्स पक्के हो जाएंगे। वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ किस चैप्टर से आप तैयार करेंगे। देखिए चैप्टर वो कौन से थे हम आपको बता दो सेंट्रल आइडिया के थ्रू। तो देखिए my mother at sixty six, keeping quiet, elementary of the school of the club slam और एक थिंक ऑफ ब्यूटी, ये बस चार आप तैयार कर लीजिएगा पोएट्री के। तो इसी से आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर जो थ्री मार्क्स के थे, सिक्स मार्क्स के थे, आपको तैयार हो जाएंगे। अब आपको सेंट्रल आइडिया मैंने आपको बताया था, तो ये सेंट्रल आइडिया आप चार तैयार कर लीजिए, बिल्कुल ही यही पेपर में आने वाले हैं। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लेते चलिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, जिससे कि मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर video बना सकूँ। अब देखिए सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री में आएगा टोटल मार्क्स फिफ्टीन का। देखिए टू शॉर्ट क्वेश्चन आंसर आपको कौन सा तैयार करना है, किस चैप्टर का, third level, tiger king, the enemy. तो और एक और आपको बता दे रहा हूँ, journey of the end of the earth, यानी कि ये चार जो चैप्टर हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो मेरी गारंटी से कह रहा हूँ कि यही क्वेश्चन आएंगे। तो प्लीज़ आप इन चैप्टर को ज़रूर से ज़रूर तैयार कर लीजिए सप्लीमेंट्री में, the third level, the tiger king, enemy and journey of the end of the earth. अब देखिए लॉन्ग क्वेश्चन आपको इसी से पूछा जाएगा, तो इसी के लॉन्ग आप तैयार कर लीजिए। जब लॉन्ग तैयार कर लेंगे आपके सात और आठ पंद्रह मार्क्स तो इसी चैप्टर से कंप्लीट हो जाएंगे, इन्हीं चैप्टरों से। Third level, tiger king, enemy, journey of the end of the earth. तो इस तरह से ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक थे वो आपके कंप्लीट हुए। अब देखिए आर्टिकल कौन-कौन से पूछे जा सकते हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो देखिए मेजर हैं, कुछ हैं जो जो आपके ज़रूर से ज़रूर आते हैं। देखिए आर्टिकल जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है फाइव, मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरह से आप तैयार कर लीजिए। देखिए इंडियन फेस्टिवल, इंडियन फेस्टिवल में बहुत सारे आते हैं तो उसको तैयार कर सकते हैं। वीमेन सेफ्टी ऑफ इंडिया, इसके बारे में आप जो तैयार करिए क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। फिर state of the education today, तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टेट ऑफ एजुकेशन टुडे। फिर प्रॉब्लम ऑफ पॉल्यूशन, फिर important of the sport and game. तो इस तरह से ये पांच जो आपको मैंने बताए, इसी में आपका एम आई आ सकता है, ठीक है, एजुकेशन राइट पुलिस। तो इस तरह से आपके ये पांच जो हैं इसी से आप मिलते जुलते आप तैयार कर लीजिए। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि ये इससे बाहर कोई भी पेपर नहीं आने वाला है। मैं आपको अभी पेपर दिखाया था, तो आपको इसी तरह से तैयार करना है और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। Thank you so much. बने रहिए हमारे चैनल एजुकेशन पॉइंट अड्डा के साथ और मिलते हैं फिर नए video में। Thank you so much.